नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel smart Kheti Kisani में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो गेहूं की फसल होती है उसे क्या हमें सूखे में बोना चाहिए या पलेवा करके बोना चाहिए, दोनों में क्या हमारे उत्पादन पर फ़र्क पड़ता है और हमें क्या फ़ायदा होता है, इस सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए हैं, यदि अभी तक उन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा। अब बात करते हैं कि हमें जो हमारी गेहूं की फसल होती है उसे सूखे में बोना चाहिए या पलेवा करके। तो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं कि इसका फ़ायदा क्या होता है। तो सूखे की बोनी से पलेवे की बोनी हमेशा अधिक उत्पादन होती है, लगभग एक या डेढ़ कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से मैं बात करूं। और दूसरी बात यह है कि यदि आप अगली फसल बोते हैं, जैसे मैं बात करूं कि मूंग की फसल की बिजाई करने वाले हो, तो आप गेहूं की बोनी सूखे में करें। उससे क्या होगा किसान भाइयों की जो आपकी अगली फसल में आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा जो आप बोनी करने वाले हो, क्योंकि सूखे की बोनी समय रहते आ जाती है, उसमें पानी भी कम लगता है और आपकी अगली फसल समय पर बोआ जाती है। और सूखे में बोने से आपको डबल फ़ायदा मिलता है, और एक तो पानी भी कम लगता है और दूसरा जो आपकी अगली फसल रहती है वो समय रहते उसकी बोनी हो जाती है। और किसान भाइयों, पलेवे करने से ये फ़ायदा रहेगा कि जो आपकी फसल है उसके जो कल्ले होते हैं उसका जो फुटाव होता है उसी के साथ फ्लैग लीफ बनती है, उसका जो प्रकरण होता है काफ़ी अच्छा रहता है। उसी के आगे बात करें तो थोड़ा सा मौसम भी चेंज होता है, क्योंकि आप जैसे पानी दे के बोगे तो थोड़ा टाइम लग जाएगा, मतलब ठंड भी आ जाती है। पलेवे वाली बोनी में तो उससे ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। लेकिन अब बात आती है कि सूखे में बोने की, तो किसान भाइयों, जिन किसान भाइयों के पास पानी की कमी होती है वो सूखे में बोकर एक पानी बचा सकते हैं, मतलब कि सूखे में बिजाई करने के बाद वह एक पानी बचा सकते हैं, क्योंकि सूखे में बोने से एक पानी कम लगता है। सूखे में बोने की बात करें तो अभी की जो नई वैरायटी आई है, कठिया वैरायटी आई है, ड्रीम सीड कहा जाता है जिसे, जिसका साइज मोटा होता है और दाने का जो छिलका होता है वो बहुत हार्ड होता है। उन गेहूं को आपको सूखे में बोना चाहिए, जिससे क्या फ़ायदा होता है किसान भाइयों, जो अंकुरण होता है वो ज़्यादा अच्छा होता है। और अगर आप इसे पलेवे करके बोते हैं तो इसके जो अंकुरण में सही से ग्रोथ नहीं हो पाती है, मतलब अंकुरण में काफ़ी कमज़ोरी आ जाती है। और इन सब बातों को ध्यान रखते हुए किसान भाइयों आपको बोनी करनी है कि हमें सूखे में बोना चाहिए या पलेवा करके। जिन किसान भाइयों के पास पानी अधिक हो वो पलेवा करके बोए अगली फसल के देखते हुए, और जिन किसान भाइयों के पास पानी कम हो वो सूखे में बोए। तो यही था आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी। यदि आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद किसान भाइयों।